नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिजनेस की बात प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ वंदना शर्मा। चीन के साथ तनाव में बढ़ोतरी के बीच भारत को उसके साथ अपने व्यापार घाटे को कम करने में सफलता मिली है। कारोबारी साल दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार बीस में चीन के साथ भारत का व्यापार घाटा घटकर करीब अड़तालीस पॉइंट छियासठ अरब डॉलर पर आ गया है। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक इस दौरान चीन को भारत ने सोलह पॉइंट छह अरब डॉलर का निर्यात किया, जबकि वहां से भारत ने पैंसठ पॉइंट छब्बीस अरब डॉलर का आयात किया। आपको बता दें कि कारोबारी साल दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस में भारत का चीन के साथ व्यापार घाटा करीब तिरपन पॉइंट छप्पन अरब डॉलर था। वहीं दो हज़ार सत्रह दो हज़ार अठारह में ये घाटा तिरसठ अरब डॉलर था। चीन से आयात किए गए सामानों में मुख्यतः घड़ी, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, खिलौने, खेल के सामान, furniture, mattress, plastics, electrical machine, electronic उपकरण, रसायन, लोहा व स्टील के सामान, उर्वरक, खनिज ईंधन और धातु शामिल हैं। सरकार चीन के साथ व्यापार घाटे को कम करना चाहती है और इसके लिए उसने कई कदम भी उठाए हैं। देश में औसत से कम कीमत पर डंप किए जा रहे चीन के कई सामानों पर सरकार ने एंटी डंपिंग शुल्क भी लगाए हैं, ताकि घरेलू उद्योगों को सस्ते आयात के नुकसान से बचाया जा सके। जानकारी के लिए बता दें कि भारत के कुल आयात में चीन का हिस्सा करीब चौदह फीसदी है। चीन से भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफ डी आई भी घटकर दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार बीस में सोलह पॉइंट तीन सौ अठहत्तर करोड़ डॉलर पर आ गया है। दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस में ये बाईस पॉइंट नौ करोड़ डॉलर था। उससे पहले दो हज़ार सत्रह दो हज़ार अठारह में पैंतीस पॉइंट जीरो बाईस करोड़ डॉलर था और दो हज़ार सोलह दो हज़ार सत्रह में सत्ताईस पॉइंट सात सौ पच्चीस करोड़ डॉलर का एफ डी आई चीन से आया था। तो दोस्तों, इसी तरह की बाकी अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, जिससे आपको हर अपडेट की नोटिफिकेशन मिल सके। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए OkCredit.
OkCredit, भरोसा व्यापार का।